सभी दोस्तों को मेरा नमस्कार। और हम लोग सीख रहे थे प्रोनाउन को। प्रोनाउन में हम पहले भी चार वीडियोस बना करके डाल चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक बार जा करके उन वीडियोस को जरूर देखिएगा, ठीक है। आज का जो टॉपिक रहेगा प्रोनाउन में, उस टॉपिक का नाम है हमारा distributive pronoun. Distributive pronoun किस तरीके से फंक्शन करता है या सेंटेंस में आप कैसे पहचानोगे कि ये हमारा distributive pronoun है। तो चलो आज का यही डिस्कशन रहेगा पूरी वीडियोस में। और एक चीज विशेष बात यह है दोस्तों कि अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, तो वहां से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं साथियों। सबसे पहले आप डिस्ट्रीब्यूटिव को सम-, अच्छा, डिस्ट्रीब्यूट मीन्स क्या होता है? डिस्ट्रीब्यूट का ही मतलब होता है दोस्तों बांटना। क्या होता है? बांटना। एक बार मेरे साथ बोल दो साथियों, डिस्ट्रीब्यूट का ही मतलब होता है बांटना, यानी कि विभाजन करना। तो इसको हिंदी में हम क्या कहेंगे? बोले विभाजनवाचक सर्वनाम कहेंगे, ठीक है। अब क्या है ये, जरा इसको समझो। बोले दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से प्रत्येक को सूचित करते हैं। distributive pronoun का क्या काम होता है? दो व्यक्ति या दो वस्तुओं में से प्रत्येक को इंडिकेट किया जाता है, प्रत्येक को सूचित किया जाता है, वो हमारा क्या होता है? distributive pronoun होता है। ये हमारे कैसे होते हैं? सिंगुलर होते हैं। distributive pronoun कैसे होते हैं? सिंगुलर होते हैं, एवं इनके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। क्या समझाया गया? distributive pronoun हमेशा हमारे कैसे होंगे? सिंगुलर होंगे और इनके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज करेंगे। चलो एक बार और समझो इसको बढ़िया करके। वे प्रोनाउन जो दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से प्रत्येक को, यानी कि प्रत्येक को अलग-अलग सूचित करने के लिए प्रयोग होते हैं, ऐसे प्रोनाउन को हम क्या कहेंगे? distributive pronoun कहेंगे, ठीक है। जैसे ये कौन-कौन से होते हैं? ईच, आइदर, नाइदर। इन्हें हमेशा सिंगुलर माना जाता है और इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। सिंपल सी बात। तो आपको आज एक ये जानकारी हो गई कि सर अब कोई तुमसे पूछे कि distributive pronoun में कौन-कौन से होंगे, तो आप तुरंत कह दीजिएगा ईच, आइदर, नाइदर, ठीक है। ये हमारे क्या है? distributive pronoun है। आप सोच रहे होगे सर एवरी का नाम नहीं लिया, तो ये एवरी जो है ना वो distributive pronoun नहीं है। ये क्या है? हमेशा डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव का काम करता है। ये डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है। हम इसी वीडियो में आपको इस सारे छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट जो अब तक आपको कंफ्यूज कर रहे थे वो सब डिस्कस कर लेंगे दोस्तों।
पहली चीज ये आपका इंग्लिश में है कि the pronoun which is used at distribution of a noun, एक ऐसा प्रोनाउन जो नाउन के डिस्ट्रीब्यूशन का काम करे वो distributive pronoun कहलाएगा। Distributive pronoun is a pronoun which denotes persons, जो व्यक्तियों या वस्तुओं के ग्रुप को सेपरेटली डिनोट करे, अलग-अलग करके प्रत्येक को इंगित करे, प्रत्येक को डिनोट करे, ऐसे को हमेशा क्या कहेंगे, distributive pronoun कहेंगे। और ये जितने भी हमारे distributive pronoun होते हैं वो सिंगुलर होते हैं और इनके साथ सिंगुलर वर्ब आती है। ठीक है, अब कौन-कौन से होते हैं मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं, जरा ध्यान से इस लिस्ट को देखना और कहीं पर चाहो तो आप इनका या तो स्क्रीनशॉट ले लेना, मैं अलग हट जाऊंगा, प्यार से आराम से स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नहीं तो आप इनके नोट्स भी बना सकते हो। ईच, एवरी, आइदर, एनी या anyone, neither, none, both, all. जरा समझो ध्यान से, इनके बीच में डिफरेंस क्या है, कब हम ईच का प्रयोग करेंगे, कब हम एवरी का प्रयोग करेंगे, कब either, any, anyone, neither, none, both, all इनका प्रयोग कब करेंगे। ध्यान दीजिएगा, ईच एंड एवरी के बारे में आपको डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। अगर आप ईच एंड एवरी के बारे में डिफरेंस समझ जाओगे तो यकीन मानो आपकी आधी समस्या सॉल्व हो जाएगी। देखो, पहली चीज तो ये है, ईच का प्रयोग हमेशा दो से अ-, दो या दो से अधिक के लिए। क्या बताया हमने, दो या दो से अधिक के लिए। और एवरी का प्रयोग दो के लिए कभी नहीं होगा, हमेशा दो से अधिक के लिए ही होगा। मैंने क्या बताया, ईच एंड एवरी का प्रयोग दो के लिए भी हो सकता है और दो से अधिक के लिए भी हो सकता है, लेकिन एवरी का प्रयोग हमेशा दो से अधिक के लिए होगा, दो के लिए कभी नहीं होगा। और दूसरा इनके बीच में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या होता है कि जो ईच होता है इसका प्रयोग हम नाउन, सॉरी, इसका प्रयोग हम प्रोनाउन, प्रोनाउन और एडजेक्टिव दोनों तरीके से कर सकते हैं। यानी कि ईच का प्रयोग एज अ प्रोनाउन भी किया जा सकता है और ईच का प्रयोग एज अ एडजेक्टिव भी किया जा सकता है, लेकिन एवरी का प्रयोग एज अ नाउन कभी नहीं होगा, हमेशा एज अ एडजेक्टिव ही होगा, हमेशा एज अ एडजेक्टिव। इसका मतलब ये हुआ कि एवरी के बाद हमेशा एक नाउन जरूर रखा होगा, ठीक है, लेकिन ईच के बाद आपका ये कंपलसरी नहीं है कि नाउन रखा ही हो, ये एज अ प्रोनाउन भी यूज हो जाएगा, लेकिन जब ईच का प्रयोग एज अ एडजेक्टिव होगा तो इसके बाद भी नाउन आएगा, वो तो आपको पता ही है।
बात इतनी समझ में आ गई तो आपको मुझे लग रहा है ईच का प्रयोग क्या होता है, प्रत्येक, ठीक है। अब दो या दो से अधिक व्यक्तियों में से प्रत्येक या हर एक के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, ईच का। मैंने क्या समझाया, दो या दो से अधिक के लिए ईच का प्रयोग होता है। एवरी हमारा क्या है, सिर्फ एडजेक्टिव है, सिर्फ एडजेक्टिव है, इसका प्रयोग कभी भी प्रोनाउन की तरह नहीं होगा। तो ईच प्लस नाउन हमेशा यूज होगा, ठीक है। ये कभी भी बेटा दो के लिए यूज नहीं होगा। मैंने क्या समझाया, मैं जिस शब्द को सर्किल कर रहा हूं वहां पर नजरें दौड़ाना कि ये इसका प्रयोग ईच का, सॉरी एवरी का प्रयोग कभी भी दो के लिए नहीं होगा। किसके लिए होगा, दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए एवरी का प्रयोग किया जा सकता है, दो से अधिक के लिए। लेकिन ईच का प्रयोग दो या दो से अधिक, दो के लिए भी होगा। अगर कोई दो व्यक्ति हैं, दो वस्तुएं हैं, तो उसके लिए भी आप ईच का प्रयोग कर सकते हो। मान लीजिए दो से अधिक पांच हैं, छह हैं, सात हैं, कितनी भी व्यक्ति या वस्तु हो, तो उनके लिए भी आप एवरी का प्रयोग, ईच का प्रयोग कर लोगे। बट एवरी का प्रयोग हमेशा दो से अधिक, वो चाहे तीन हो, चार हो, पांच हो, लेकिन दो से अधिक हो, दो ना हो, ठीक। ये डिफरेंस माइनर सब। आइदर का प्रयोग कब करते हैं, दो में से किसी एक वस्तु का चुनाव करने के लिए, या तो या दो वस्तुओं या व्यक्तियों में से चुनाव करने के लिए हम हमेशा आइदर का प्रयोग करते हैं। इसको आप ईदर भी बोल सकते हो, जैसा तुम्हारा मन करे वो प्रोनाउंसिएशन कर लो इसका। फिलहाल मैंने क्या बताया, आइदर। आइदर का प्रयोग जो है हम किसके लिए करेंगे, दो में से किसी एक चीज का चुनाव करने के लिए। जैसे मान लो आप घर पर बैठे हो और घर पर पापा आते हैं बाहर से, दो चीजें लेकर आते हैं और वो आपसे कहते हैं बेटा या तो ये ले लो या तो ये। इसका मतलब दो चीजों में से किसी एक का आपको क्या करना है, चुनाव करना है। तो ऐसी कंडीशन में हम आइदर का प्रयोग करेंगे, सिर्फ दो में से किसी एक का चुनाव करना है। इसके विपरीत दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से किसी एक का चुनाव करना हो, दो में से चुनाव करना हो सिर्फ दो, तो भाई आइदर, ठीक। और हमने कहा दो से अधिक में चुनाव करना हो, दो से अधिक में चुनाव करना हो, अब दो नहीं है, वो तीन हो सकती हैं, चार हो सकती हैं, पांच हो सकती हैं। हमेशा दो से अधिक व्यक्तियों और वस्तुओं में से किसी एक का चुनाव करना है तो हम यहां पर किसका प्रयोग करेंगे, एनी या एनी वन का प्रयोग करेंगे, ठीक है। नाइदर का प्रयोग जब हमें दोनों में से किसी का भी चुनाव नहीं करना, पापा दो शर्ट लेकर आए मार्केट से, उन्होंने कहा जब आपको उन दोनों में से किसी एक का भी चुनाव नहीं करना है तो आप नाइदर का, ना तो ये वाली शर्ट हमको अच्छी लग रही है और ना ही ये, तो ऐसी कंडीशन में आप किसका प्रयोग करोगे डियर, नाइदर का प्रयोग करोगे। हमने क्या बताया, दो में से किसी एक का चुनाव करना हो आइदर, दो में से किसी का भी चुनाव नहीं करना है नाइदर, तीन चार पांच छह में से किसी एक का चुनाव करना है तो एनी या एनी वन। बात समझ आ गई, ठीक है। और वस्तु है तो एनीथिंग। नन, नन का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से किसी का भी चुनाव नहीं करना, दो में से किसी एक का भी नहीं चुनाव करना है, दो में से किसी, ना ये ना वो तो ना इधर, और दो से अधिक है, मान लीजिए पांच हैं, दस हैं, बीस हैं, पचास हैं, उनमें से किसी एक का भी चुनाव नहीं करना है तो आप फिर किसका प्रयोग करोगे, नन का। बोथ का प्रयोग होता है दोनों, दो व्यक्तियों और वस्तुओं के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, बोथ, ठीक है, जिसका हिंदी मीनिंग क्या होता है, दोनों। आल का मतलब होता है सब, जितना भी है वो सब, यानी कि दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, आल का। दो के लिए बोथ, दो से अधिक के लिए जितने भी हों सभी के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, ऑल का। हमें लग रहा है इनका बेहतरीन तरीके से इतनी बार इतनी जानकारी आपको अच्छे से हो गई होगी। अब आप एक चीज और यहां पर देखिए कि ये हमने ईच लिख रखा है, एवरी लिख रखा है, आइदर भी लिख रखा है और नाइदर भी लिख रखा है। मैंने क्या बताया, ईच हमारा प्रोनाउन की तरह काम कर सकता है और एडजेक्टिव की तरह, दोनों तरह काम कर सकता है। ईच का प्रयोग हम प्रोनाउन की तरह भी यूज कर सकते हैं और एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ध्यान बनाए रखना एवरी का प्रयोग हमेशा एडजेक्टिव की तरह होगा। ध्यान बनाए रखना एवरी का प्रयोग हमेशा एडजेक्टिव की तरह होगा। ईदर का प्रयोग और नाइदर का प्रयोग, यानी कि आइदर और नाइदर दोनों का प्रयोग हम प्रोनाउन और एडजेक्टिव की तरह कर सकते हैं। इसका भी प्रयोग दोस्तों प्रोनाउन और एडजेक्टिव की तरह कर सकते हैं, लेकिन एवरी सिर्फ एडजेक्टिव, इसका हम प्रोनाउन की तरह यूज नहीं सक-, कर सकते। तो देखो, जब हम इसको प्रोनाउन की तरह अगर यूज नहीं कर सकते तो ये सिंगल कभी यूज नहीं होगा। एवरी का प्रयोग कभी भी सिंगल यूज नहीं होगा। एवरी के बाद एक नाउन कंपलसरी होगा, एक नाउन जरूर आएगा, तभी तो ये एडजेक्टिव का काम करेगा, क्योंकि जो एडजेक्टिव होता है वो किसी ना किसी नाउन की विशेषता बताने का काम करता है। बात इतनी समझ आ गई। चलो अगला हम लोग डिस्कस करेंगे, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल है भाई, ध्यान से देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल है, यहां पर समझिएगा कि जब भी देखो each, every, either, any, anyone, neither, none, both, all, ये सभी distributive pronoun, ये सभी distributive pronoun के बाद अगर ऑफ लगा हो और दी लगा हो तो इनके बाद जो नाउन होगा वो नाउन तो दोस्तों प्लूरल आएगा, लेकिन इनके लिए जो वर्ब आएगी वो दोस्तों सिंगुलर आएगी। बोले सर कॉन्सेप्ट समझना अच्छे से, मैं बिल्कुल प्रैक्टिकल बताऊंगा, सब कुछ बढ़िया बताऊंगा, दो मिनट का बस सब्र रखो। पेशेंस होना बहुत जरूरी है, सीखने के लिए पेशेंस जरूरी है। Each, every, either, neither, any, anyone, none, both, all, ये क्या है हमारे distributive pronoun है। मैंने कहा कि अगर स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से हो, ऑफ, दी, इसके बाद एक प्लूरल नाउन रखा हो और फिर वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर। बोले सर जरा समझाओ, समझो। देखो हमने क्या बताया, ईच, इनमें से कोई एक शब्द रखा होगा, रखा है, इसके बाद क्या लगा होगा, ऑफ लगा है, फिर क्या दिया होगा, दी लगा है, इसके बाद नाउन कैसा रखोगे सर, प्लूरल, वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर। अभी अभी जब हम शुरुआत कर रहे थे तो हमने आपको बताया था कि दोस्तों जो distributive pronoun होते हैं वो हमेशा सिंगुलर होते हैं और इनके साथ सिंगुलर वर्ब आती है। क्या बताया हमने, distributive pronoun हमेशा सिंगुलर होते हैं, सिंगुलर फंक्शन करते हैं सेंटेंस में और इनके साथ वर्ब भी सिंगुलर आती है। बोले सर ये फिर प्लूरल सब्जेक्ट कैसे आ गया? समझो भाई, हमें तो सब्जेक्ट से मतलब रहता है, ऑब्जेक्ट से मतलब नहीं रहता। ये क्या है? बोले सर ये ईच एंड एवरी काय का काम कर रहा है सेंटेंस में, काय का फंक्शन कर रहा है, सब्जेक्ट का। ये क्या है? बोले प्रीपोजिशन, प्रेपोजिशन। और प्रेपोजिशन के बाद जो शब्द लगा होता है वो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट कहलाता है। हम समझा चुके हैं कि वर्ब के बाद जो शब्द रखा होगा और वर्ब के बाद आने वाला शब्द या कोई भी प्रोनाउन रखते हैं, नाउन या प्रोनाउन रखते हैं, ऑब्जेक्टिव केस में होता है। प्रीपोजिशन के बाद में कोई भी नाउन या प्रोनाउन रखा जाता है, ऑब्जेक्टिव केस में होता है। जेरेंड और इन्फिनेटिव के बाद कोई भी नाउन प्रोनाउन आता है, ऑब्जेक्टिव केस में आता है। ठीक है, लेट के बाद जो भी नाउन या प्रोनाउन रखोगे ऑब्जेक्टिव केस में रखोगे। सब चीजें बताई हैं। तो बताओ ये प्रीपोजिशन है और प्रेपोजिशन के बाद ये क्या होगा, ये तो हमारा ऑब्जेक्ट है। और वर्ब किसके अनुसार आती है, ऑब्जेक्ट के अनुसार आती है। जैसे हम यहां पर एग्जांपल लिखें, ही इज, एक अच्छा एग्जांपल ले लेते हैं आपको समझाने के लिए। जैसे ये लिख लिया, ही रीड्स आ बुक, और यहाँ पे ही को भी हम प्लूरल बना लेते हैं। ठीक है, क्या कर लेते हैं, प्लूरल बना लेते हैं।
You read a book, ये लिख लेते हैं। अब देखो ये तो हमारा क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, ये हमारी वर्ब हो गई और ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। वर्ब के बाद जो भी रखा होगा वो ऑब्जेक्टिव केस में होगा, यही तो अभी अभी हम समझा रहे थे। बोले बिल्कुल। तो क्या तुम वर्ब, ये वाली जो वर्ब लेकर आते हो वो वर्ब सब्जेक्ट के अनुसार लाते हो या ऑब्जेक्ट के अनुसार? बोले सर हम तो हमेशा से सीखा है जो भी वर्ब लगेगी वो सब्जेक्ट के अनुसार लगेगी, सब्जेक्ट सिंगुलर होगा वर्ब सिंगुलर होगी, सब्जेक्ट प्लूरल होगा वर्ब। तो यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट है कि जो वर्ब आएगी वो सब्जेक्ट के अनुसार आएगी। और यहाँ पर जो दी बॉयज है ये हमारा प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, क्योंकि ये ऑफ प्रीपोजिशन के बाद रखा है इसीलिए तो इसके अनुसार हम वर्ब को नहीं रखेंगे, वर्ब तो हम इसके अनुसार रखेंगे। तो ईच एवरी आइदर नाइदर जितने भी हमारे distributive pronoun होते हैं वो सिंगुलर होते हैं और सिंगुलर फंक्शन करते हैं। जब ये सिंगुलर हैं तो ये वर्ब भी अपने साथ कैसी लेंगे, सिंगुलर लेंगे। बोले इतनी बात समझ में आ गई। कभी भी ये और वर्ब सिंगुलर लेंगे, आगे जो इनके लिए पॉजिटिव केस आएगा वो भी सिंगुलर आएगा, हिज। ठीक है, कौन सा, हिज। आगे देखिए तो ईच ऑफ द बॉयज यहां तक सही है, लेकिन गलत क्यों है, क्योंकि यहां पर पॉजिटिव केस there, जब ये सब्जेक्ट सिंगुलर है तो जब सब्जेक्ट सिंगुलर है तो इनके लिए क्या लगाएंगे हम, प्लूरल नहीं लगाएंगे, क्या लगाएंगे, हिज लगाएंगे, सिंगुलर वाला पॉजिटिव केस। अगला देखते हैं, नेक्स्ट, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं आपके लिए यहां पर समझने के लिए। ये नन है, हमने कहा नन का नन शुड हेट, तो नन तो ये सिंगुलर है, जब ये सिंगुलर है तो इनके साथ पॉजिटिव केस सिंगुलर हिज वाला आएगा, देयर वाला नहीं आएगा। ठीक, इसके बाद देखो बहुत सारे एग्जाम्पल यहां पर मैंने दे रखे हैं। नाइदर के बाद ऑफ, इसके बाद में अगर नाउन प्लूरल हो तो वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। तो either, neither, neither, each, each, इनके बाद ऑफ लगा होगा, फिर एक प्लूरल नाउन होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। यानी कि ईच, आइदर, नाइदर, जितने भी हमारे distributive pronoun हैं, distributive pronoun के बाद में मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, जितने भी हमारे distributive pronoun हैं उन distributive pronoun के बाद में ऑफ, दी और प्लूरल नाउन या प्रोनाउन लगा होगा। यहां पर एक चीज और बढ़ा सकते हो, प्लूरल नाउन लगा होगा या प्लूरल प्रोनाउन लगा होगा, कोई एक चीज लगी होगी। तो भले ही इस ऑफ के बाद जो नाउन या प्रोनाउन हमारा प्लूरल लगा है ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट कहलाएगा। वर्ब जो आएगी वो हमेशा इसके अनुसार आएगी और ये हमेशा सिंगुलर है, तो इनके लिए वर्ब भी कैसी लगाओगे, यहाँ पे सिंगुलर लगाओगे। ठीक है, ध्यान बनाए रखना। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप कई सारे एग्जाम्पल्स को नोट कर सकते हो और समझ सकते हो दोस्तों। ठीक है, जैसे यहां पर इसको ही देख लो, क्या लिखा है, ईच ऑफ, और ये प्लूरल हो गया। हमने क्या ईच लगा होगा, प्रीपोजिशन ऑफ लगा होगा, फिर दी और इसके बाद प्लूरल नाउन, तो ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो गया, इससे हमें कोई मतलब नहीं। वर्ब किसके अनुसार आएगी, इसके अनुसार। अगर आगे कोई पजेसिव प्रोनाउन आता तो वो भी सिंगुलर ही आता। चलो देखो यहां पर भी आइदर ऑफ और ये प्लूरल प्रोनाउन है, तो यू के अनुसार आप गलती आर लगाने की मत कर दीजिएगा कि समझो अरे यहां पर तो सर you लिखा है तो you are कर दूं। नहीं भैया, ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है और वर्ब कभी ऑब्जेक्ट के अनुसार नहीं आती है। वर्ब किसके अनुसार आती है, सब्जेक्ट के अनुसार। और सब्जेक्ट क्या है हमारा, आइदर है। आइदर का मतलब दो में से कोई एक, और जब एक है तो वो सिंगुलर रहेगा। हाँ, distributive pronoun हमेशा सिंगुलर को ही इंडिकेट करेगा। चलो अब आगे देखो, अब आपके दिमाग में एक डाउट चलता है, उस डाउट को जरूर क्लियर करना है, उस डाउट को जरूर आपको क्लियर करना है। कैसे कि कभी-कभी अभी आगे आप जब हम एडजेक्टिव वाली सीरीज पढ़ाएंगे तब आपको डाउट होगा कि सर distributive pronoun और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव दोनों एक जैसे ही होते हैं। जो शब्द distributive pronoun में यूज होते हैं वही शब्द डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव में यूज होते हैं, तो दोनों को हम कैसे पहचानें, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है? कुछ नहीं, ध्यान बनाए रखना, distributive pronoun के तुरंत बाद क्या होगा, वर्ब यूज होगा। अगर distributive pronoun के तुरंत बाद वर्ब का यूज है तो समझ लो ये distributive pronoun है, और एडजेक्टिव तब होगा जब इसके बाद एक नाउन लगा हो। ठीक है, कैसे समझो, देखो each, each of the girl, तो ये तो प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, इसके बाद सीधे क्या आई है, ये वर्ब आई है। नाइदर ऑफ, ये तो ऑब्जेक्ट है, इससे हमें मतलब ही नहीं, नाइदर के बाद सीधे क्या आई, वर्ब। ठीक है, ये सब सीधे क्या है, वर्ब है। लेकिन यहां पर देखो ईच गर्ल, प्रत्येक लड़की, यहां पे ईच के तुरंत बाद बीच में कोई प्रीपोजिशन वगैरह लगा है नहीं, सीधे ये नाउन है और नाउन के ठीक आगे ईच, आइदर, नाइदर ये सब लगे होंगे। तो हमने क्या बताया, जब डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव यानी कि प्रोनाउन प्लस में नाउन, ये दोनों यानी कि ये और इसके साथ एक नाउन भी लगा हो तो ये फिर डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव का काम करेगा। जैसे ये और फिर एक देखो ये नाउन लगा है, देखो आइदर फिर एक नाउन लगा है तुरंत, ठीक है। तो ये किसका काम कर रहा है इस समय, यहां पर ये डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है और ये distributive pronoun है, ठीक। अब एक एक रूल करके खूब डिटेल से अब तक हमने बेसिक जानकारी डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव के बारे में दे दी, जरा समझ लो भाई। ईच का मतलब क्या होता है, प्रत्येक, और इसका मतलब यानी कि इसका प्रयोग दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में के लिए होता है। दो या दो से अधिक व्यक्तियों में से किसी एक का चुनाव करने के लिए, प्रत्येक चुनाव नहीं, प्रत्येक के लिए होता है। जितने भी लोग, दो लोग होंगे, ईच में दो के लिए भी हो सकता है, दो से अधिक के लिए भी हो सकता है, ठीक है। तो उनमें से प्रत्येक की बात कर रहे हैं, हर एक की बात कर रहे हैं हम। तो each of the two student, इसका मतलब हुआ कि दोनों छात्रों में से प्रत्येक, दो छात्र हैं, दोनों छात्रों में से प्रत्येक बाज मीन्स था, ऑनेस्ट था, ठीक है। ये सब हम समझा चुके हैं। ईच के बाद ऑफ लगा होगा, दी प्लस में प्लूरल नाउन, लेकिन वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर। तीनों छात्रों में से प्रत्येक ईमानदार थे। अब देखो हमने क्या बताया, ईच का प्रयोग दो के लिए भी कर सकते हैं। यहाँ पे कितने स्टूडेंट हैं, बोले सर दो, किसका प्रयोग हुआ, ईच का। यहां पर कितने स्टूडेंट हैं, दो से अधिक, यानी कि तीन विद्यार्थी। हमने कहा दो के लिए भी होगा और दो से अधिक के लिए भी होगा। तो देखो ईच का प्रयोग दो और दो से अधिक के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन एवरी का ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है, ध्यान रखना। अगला हम किसकी बात करेंगे, अगले देखो चर्चा में क्या है, अगले में है कि आइदर, किसकी, देखिएगा आइदर का प्रयोग कब करेंगे, दो में से किसी एक के अर्थ में होता है, दो में से किसी एक का चुनाव करने के लिए। देखो either of these two pens, इसका मतलब इन दो कलमों में से कोई एक, is means है रेड है, दो कलमों में से कोई एक चुनाव कर लिया ना। अब जब दो है और दो में से ही चुनाव करना है तो आइदर। अगर यहां पे पांच पेन होते मान लीजिए और पांच में से किसी एक का चुनाव करना होता तो, तो भैया ध्यान रखना एनी, किसका प्रयोग करते हैं हम, एनी का। दो से अधिक के लिए एनी और सिर्फ दो के लिए किसका, आइदर का। देखो यहां पे नोट पॉइंट में एक एक चीज मैंने आपको इसीलिए नोट की है कि आप कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई एक चुनाव करना हो, सिर्फ दो का चुनाव करना है, दो में से किसी एक का चुनाव करना है आइदर, दो से अधिक में से चुनाव करना है तो भाई एनी, एनी या एनी वन का प्रयोग होता है।
हमने क्या बताया, ऊपर सिर्फ दो थे, यहां पर देखिएगा he has bought either of the four books. बताओ ये कितनी बुक्स हैं? बोले सर चार। अरे भैया आइदर का प्रयोग तो सिर्फ दो के लिए होता है, दो में से किसी एक का चुनाव करने के लिए होता है, लेकिन पुस्तकें कितनी हो गई? चार। अब चार में से किसी एक का चुनाव करना है तो हमने कहा एक से अधिक हो जाए तो हम क्या करते हैं, क्या करेंगे भैया? एनी का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? बोले सर एनी का प्रयोग होगा। तो यहां पर जो आइदर ऑफ है ना, यहां पे एनी या एनी वन ऑफ का प्रयोग होगा और तभी ये वाक्य कैसा हो जाएगा? सही हो जाएगा। यहां पे देखो ये कितनी लड़कियां हैं? बोले सर तीन। और तीन के लिए क्या हम आइदर का प्रयोग करते हैं? बोले नहीं। आइदर का प्रयोग कितने के लिए करते हैं? बोले सर दो के लिए। तो तीन के लिए कितना, किसका प्रयोग करोगे? बोले एनी या एनी वन। तो जहां पे बस आइदर ऑफ लिखा है, समझ जाओ कि यहां पे हमें किसका प्रयोग करना होगा, एनी या एनी वन का प्रयोग करना होगा। बात इतनी समझ में आ गई? सारी चीजें सीक्वेंस में है, बस आप पेशेंस बना करके वीडियोस देखते रहिएगा, ठीक है। चलो आपको आइदर और एनी वन के बीच में डिफरेंस समझ आ गया। अब अगले रूल में ईच एंड, देखो हमने सबसे पहले ईच एंड एवरी के बारे में डिफरेंस बताया, फिर आइदर और एनी वन के बारे में डिफरेंस बता रहा हूं। अब यार किसके बारे में बता रहा हूं हम? नाइदर के बारे में, कि नाइदर का प्रयोग कब करते हैं। नाइदर का मतलब ना तो, यानी कि दो में से आपको जब एक भी चीज नहीं चाहिए, ना तो ये ना तो वो, ऐसी कंडीशन में हम नाइदर का प्रयोग कर सकते हैं। दो में से एक भी नहीं, सिर्फ दो, ओनली टू। नाइदर का प्रयोग दो में से कोई भी नहीं, चाहे वो व्यक्ति हो या वस्तु हो। जब हमें दो में से एक भी नहीं चाहिए होती है तब हम किसका प्रयोग करते हैं मेरे दोस्तों? नाइदर का प्रयोग करते हैं। इतनी बात हमें लग रहा है आपको अच्छी समझ आ गई होगी। जैसे यहां पर आप अच्छे से देख सकते हो कि हमने क्या लिखा है। यहां पे हमने लिखा none of these two girls. भैया कितनी लड़कियां हैं? बोले सर दो। अरे भाई जब दो हैं यहां पे तो दो के लिए तो हम नन ऑफ का प्रयोग करते ही नहीं। देखो दो चीजें यहां पे लिख ली, अच्छा कलम पकड़ लें, एक नन ऑफ लिख लिया, एक नाइदर ऑफ लिख लिया। बस प्यार से समझते रहिएगा दोस्तों। नन ऑफ का प्रयोग हम कब करेंगे? दो से अधिक के लिए।
दो से अधिक कितने भी हो, मैं कोई संख्या लिख देती हूँ, चार है, पांच है, छह है, तीन है, दो से अधिक हो बस। नाइदर का प्रयोग कब करोगे भैया? सिर्फ दो, सिर्फ दो के लिए, दो में से कोई नहीं चाहिए तो नाइदर। यहां पर कितनी है? दो है या दो से अधिक हैं? बोले सर ये तो स्पष्ट दिख रहा है, दो ही हैं। अरे जब दो ही हैं तो भाई नन ऑफ का प्रयोग करोगे क्या? बोले क्यों करेंगे, नहीं करेंगे ना। तो जब नहीं करेंगे तो यहां पे किसका प्रयोग, दो के लिए किसका प्रयोग होता है, दो के लिए किसका? बोले सर नाइदर का। तो नन के स्थान पर नाइदर ऑफ का प्रयोग कर दो, ठीक है। यहां पर भी देख लो, these two servants, अरे भैया जब दो ही नौकर हैं, सिर्फ दो, दो के लिए नन ऑफ का होता ही नहीं, दो के लिए किसका होता है? नाइदर ऑफ का। तो नन ऑफ गलत है, नन ऑफ के स्थान पर क्या होगा? Neither of these two servants. बोलो इतनी बात समझ में आ रही? बोले बिल्कुल। आगे देखो, अब हम आपको नन ऑफ का प्रयोग करके दिखाएंगे। अभी तक दोनों एग्जाम्पल हमने सिर्फ दो वाले दिए, यहाँ पे दो लड़कियां दी, यहाँ पे दो नौकर दिए। दो लड़कियां नाइदर ऑफ, दो नौकर, कोई भी दो हो यार, दो के लिए सिर्फ नाइदर ऑफ, और दो से अधिक हो जाएं, नोट पॉइंट में देख लो, जब दो से अधिक व्यक्ति या वस्तुओं में से कोई नहीं चाहिए है तब आप किसका प्रयोग करोगे? नन का प्रयोग करोगे, नन ऑफ। बोलो इतनी बात समझ रहे हैं? बोले बिल्कुल समझ रहे हैं। जरा एग्जाम्पल से समझो यार। नाइदर ऑफ का प्रयोग कितने के लिए होता है? दो के लिए। यहां पे हैं कितने विद्यार्थी? बोले सर पांच, तो ये तो गलत हो गया। दो से अधिक के लिए किसका प्रयोग होता है? बोले सर नन ऑफ का प्रयोग होता है। तो नाइदर ऑफ की जगह पर आप नन ऑफ प्रयोग कर दो। पांचों छात्रों में से कोई भी मेहनती नहीं है, none of the five students is laborious. बात समझ रहे हैं हमारी? चलो अगला रूल हमारा क्या है? रूल नंबर फोर, एवरीवन का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों, क्या बताया हमने? एवरीवन का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है, ना कि दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए। भाई अभी अभी बताया ना कि एवरीवन कभी भी प्रोनाउन की तरह यूज ही नहीं होता। ईच एंड एवरी फिर लिखना पड़ेगा क्या? देखो ईच एंड एवरी, ईच का प्रयोग नाउन और सॉरी प्रोनाउन और एडजेक्टिव दोनों तरह यूज हो सकता है, प्रोनाउन प्लस एडजेक्टिव दोनों तरह, लेकिन एवरी का प्रयोग हमेशा एडजेक्टिव की तरह ही होगा और इसके साथ एक नाउन जरूर रखा होगा। देखो एवरी के साथ वन लगा है, यहां पे देखो एवरी वन, वन लगा है ना, सिंगल एवरी नहीं है। तो जब इसके साथ वन लगा है, यही हमारा क्या है, नाउन है।
और इस समय अगर आपसे कोई पूछे कि एवरीवन क्या है तो गलती से प्रोनाउन मत कहिएगा, एवरीवन एडजेक्टिव है, ठीक है। एवरी इसमें एडजेक्टिव है और वन यहां पर क्या है, प्रोनाउन है। तो every one of the five students. अब यहां पर जो एवरी वन यूज होगा वो दो से अधिक के लिए यूज होगा, बिल्कुल सही बात है। तो दो से अधिक हैं, पांच हैं। अगर सिर्फ दो होते तो हम ईच का प्रयोग कर लेते, दो के लिए ईच का। अच्छा, यहां पे एवरी के स्थान पर क्या ईच का प्रयोग कर सकते हैं? Each of the five student, बिल्कुल कर सकते हैं। ईच का प्रयोग दो और दो से अधिक दोनों के लिए, लेकिन एवरी का प्रयोग सिर्फ दो से अधिक के लिए। Every one of the two students, भाई ध्यान दो, मैं यही तो समझाना चाह रहा हूं। एवरी वन का प्रयोग हमेशा दो से अधिक के लिए, तो यहां पर तो ठीक है क्योंकि पांच है। एवरी वन का प्रयोग हमेशा दो से अधिक के लिए, यहां पर देखो पढ़ करके, क्या ये दो से अधिक संख्या लग रही है? मुझे तो सिर्फ दो विद्यार्थी लग रहे हैं, दो से अधिक नहीं लग रहे हैं। तो जब दो हैं तो दो के लिए हम एवरी वन का प्रयोग नहीं करेंगे, किसका प्रयोग करेंगे? ईच का प्रयोग करेंगे, each of the two student. ठीक है जी, ओके। यहां पर कितने हैं? बोले सर पांच। यहां पर आप एवरी वन का प्रयोग कर सकते हो, ठीक। चलो नेक्स्ट, अगला एग्जाम्पल है हमारा कि रूल नंबर फाइव में यदि ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए हो तो ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद अर्थात ऑक्सिलरी वर्ब से पहले होता, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब यहां से क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। हम क्या सीखे होते हैं, हमारे दिमाग में ये भरा होता है कि जितने भी distributive pronoun होते हैं वो सब सिंगुलर फंक्शन करते हैं और इनके साथ सिंगुलर वर्ब आती है। लेकिन यार जब इसी ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए होने लगे, किसके लिए होने लगे? सब्जेक्ट के लिए, तो इसका प्रयोग सब्जेक्ट के बाद होगा। और ऐसी कंडीशन में, ऐसी कंडीशन में जब ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद हो तब इसका कोई फर्क नहीं पड़ता वर्ब के ऊपर। तब ये वाली जो वर्ब है ना, हैव, ये ईच के अनुसार नहीं, अपने सब्जेक्ट के अनुसार आएगी। और इस समय सब्जेक्ट कौन है? बी, ना कि ईच। ध्यान देना, मैं बहुत प्रैक्टिकल बता रहा हूं कि इस समय जो सब्जेक्ट है ना वो बी है, ना कि ईच।
ठीक है, तो गलती से ये मत समझ लेना कि अब जो वर्ब होगी वो सिंगुलर, क्योंकि सर ने बताया था ईच एवरी आइदर नाइदर, ये जो भी आ जाएं distributive pronoun वो सिंगुलर होते हैं और इनके साथ सिंगुलर वर्ब होती है। अब यहाँ पर तो प्लूरल आई है और फिर भी कह रहे हैं भैया सही है। अरे सुनो, हमने क्या बताया, जब भी ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए हो तो इसका यूज सब्जेक्ट के बाद होता है, और ऐसी कंडीशन में जो हेल्पिंग वर्ब आती है वो वर्ब जो आती है वो कभी भी दोस्तों ये जो वर्ब है वो कभी इसके अनुसार नहीं आएगी, वो तो सब्जेक्ट के अनुसार, वर्ब हमेशा सब्जेक्ट, और इस समय सब्जेक्ट ईच है या बी है तो तुम्हारा आंसर होगा, जवाब होगा सर बी है। जब बी है तो बी तो प्लूरल है, इसके साथ है, बिल्कुल सही है। बात समझ रहे, यही मैं समझाना चाह रहा हूं। अब इसके साथ जो पॉजिटिव केस आएगा, ठीक है, मान लीजिए अपने की अंग्रेजी जब भी आएगी तो भी इसके अनुसार ही आएगी। अब इधर देखो, उन्होंने ये बताया है कि जब सब्जेक्ट के लिए यूज हो तो हेल्पिंग वर्ब से पहले आएगा, इसकी पोजीशन होगी स्ट्रक्चर में, इसकी पोजीशन कहां होगी, हेल्पिंग वर्ब से पहले और सब्जेक्ट, सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब के बीच में, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब के पहले। लेकिन यहां पर ईच जो है वो हेल्प इधर, इधर आ गया है, हेल्पिंग वर्ब पहले आ गई और ये बाद में आ गई। तो भैया देखो ऐसी कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और अगर यदि मेन वर्ब का प्रयोग सेंटेंस में हो तो ईच का प्रयोग मेन वर्ब के पहले होता है। अब यहां से समझो, तुम्हें कंफ्यूज हो जाओगे नहीं तो। मैंने क्या बताया, ऐसे करके मैं एक डायग्राम लिख रहा हूं, सब्जेक्ट लिखा, फिर भाई हमने क्या लिखा, ईच लिखा, फिर हमने लिखा यहां पे हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, और इसके बाद हमने मेन वर्ब, इसके बाद आगे और भी होगा बहुत सारा, ठीक है। चलो देखते हैं। ऐसी कंडीशन में देखो हेल्पिंग वर्ब भी दे रखी है, ध्यान से देखिएगा, और मेन वर्ब भी दे रखी है। जब हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों ही दे रखी हो, क्या समझाया हमने, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों ही दे रखी हो तो भैया हेल्पिंग वर्ब से ठीक पहले पहुंच जाएगी। लेकिन मान लो अब हेल्पिंग वर्ब दे ही नहीं रखी है, हेल्पिंग वर्ब दे ही नहीं रखी है, सिर्फ मेन वर्ब दे रखी है, सिर्फ मेन वर्ब। तो जब ये नहीं दे रखी है तो मेन वर्ब के पहले अपने आप आ गया, इसमें कोई समझने वाली बात है नहीं। चलो अब देखो मैंने क्या बताया, अरे तुम बस इतना ध्यान रखना कि जब भी आएगी, जब भी आएगी ईच का प्रयोग जब भी होगा वो सब्जेक्ट के बाद होगा। बस सीधी सीधी बात याद कर लो यार, ज्यादा मत समझो। जब भी ईच का प्रयोग होगा सब्जेक्ट के लिए होगा तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद यूज होगा, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब लगी है तो हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब बाद में पहुंच जाएगी। अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो सीधे मेन वर्ब के पहले, जैसे यहां पर देखो मेन वर्ब अगर सेंटेंस में हो और हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो मेन वर्ब से पहले लगा दो। ये देखो मेन वर्ब हो गई और मेन वर्ब के ठीक पहले ये क्या लग गया, अब इसमें हेल्पिंग वर्ब है ही नहीं, टेंशन ही मुक्त, ठीक है। चलो नेक्स्ट सातवां रूल देखिएगा, यदि किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का प्रयोग हो तो ईच का प्रयोग ऑब्जेक्ट के बाद होता है। ध्यान से समझना, ये सब्जेक्ट है, ये मेन वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट के बाद एक फ्रेज भी है सम मनी। सम मनी क्या हमारा एक फ्रेज है। और जब ऑब्जेक्ट भी दे रखा हो, फ्रेज भी दे रखा हो, तब अगर हमको ईच का प्रयोग कर जाना पड़े तो ऑब्जेक्ट के बाद करते हैं, ठीक है। किसके बाद करते हैं? बोले सर ऑब्जेक्ट के बाद। और यहां पर क्या ऑब्जेक्ट तो देम है, क्या इसके बाद हुआ है? नहीं हुआ है, ये तो पहले कर दिया, इसीलिए ये एरर है। अगला देखो सब्जेक्ट वर्ब और ये हमारा ऑब्जेक्ट है। हमने कहा जब एक फ्रेज दे रखा हो इसके बाद तो हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट के बाद ईच का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और गलती कैसे करके देंगे, देखो ऑब्जेक्ट दे रखा है, एक फ्रेज भी दे रखा है, अब हमें ईच का इस्तेमाल करना, उन्होंने क्या ऑब्जेक्ट से पहले कर दिया, जबकि रूल हमारा क्या कहता है कि ये ऑब्जेक्ट के ईच का प्रयोग बाद में होना चाहिए। अगला रूल, यदि किसी सेंटेंस में ऑब्जेक्ट के बाद फ्रेज का प्रयोग नहीं हो तो ईच का प्रयोग ऑब्जेक्ट के बाद नहीं होता। अगर मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो अगर ऑब्जेक्ट तो दे रखा है लेकिन इसके बाद कोई फ्रेज नहीं दे रखा, जब फ्रेज नहीं दे रखा तो भाई फिर ऑब्जेक्ट के बाद ईच का प्रयोग नहीं होगा। सीधी सीधी सी बात है। क्या सीधी बात है कि तब इसका प्रयोग हम यहां पर नहीं करेंगे। तब हम इसको कैसे लिखेंगे, इस तरीके से लिखेंगे, he likes each of them, ठीक है, ईच ऑफ देम। जैसे यहां पर देखो ऑब्जेक्ट दे रखा है, ऑब्जेक्ट के बाद में ईच का प्रयोग है लेकिन इसके बाद कोई फ्रेज नहीं दे रखा, तो ऐसी कंडीशन में हम ईच ऑफ अस लिखेंगे, यानी कि इस तरीके से नहीं लिखेंगे।
नेक्स्ट रूल नंबर अगला देखो, बोथ का प्रयोग दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है, सही बात है। देखो यहाँ पे कितने विद्यार्थी हैं, बोले दो। अब चुनाव की बात नहीं हो रही, दो की दोनों की बात हो रही है। अब यहाँ पे कितना है, बोथ, बोथ का मतलब क्या होता है, दोनों, और जब ये दोनों हैं, अब दो हो गए, बस सब्जेक्ट देखे रहा करो, तो मैं रूल रटने ही नहीं है ना रूल समझना है। देखो बोथ का मतलब कितना होता है, दो, और सिंगुलर तो सिर्फ एक होगा, एक का सेंस आ रहा होगा तभी सिंगुलर होगा, नहीं तो सिंगुलर नहीं होगा। यहाँ पे कितने, दो, ये क्या लगा, बोले सर प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के बाद में ये क्या है, बोले ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है। जब ये प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट है, वर्ब किसके अनुसार आती है, ऑब्जेक्ट के अनुसार या सब्जेक्ट के अनुसार? बोले सर सब्जेक्ट। सब्जेक्ट सिंगुलर है कि प्लूरल? बोले दो हैं तो ये प्लूरल है, जब प्लूरल है तो इसके साथ प्लूरल वर्ब आएगी। अब देखो ऑल, ऑल का मतलब सब। अब जितने भी हैं, मान लो दो विद्यार्थी हैं, अब पहली बात तो ऑल का प्रयोग हम दो के लिए करते नहीं, दो से अधिक के लिए हमेशा करते हैं। अब यहां पर आप इसको सही भी कर सकते हो, अगर ऑल के स्थान पर कितने दो विद्यार्थी हैं सिर्फ, और जब दो हैं दो के लिए हम बोथ, अगर यहाँ पे बोथ लगा दो तो ऐसे सही हो जाएगा। या जब यहाँ पे, यहाँ पे अगर मान लो पांच स्टूडेंट होते तो यहाँ पे ऑल सही हो जाता, all of the five student, दो से अधिक होते। तो ऑल का प्रयोग कब करते हैं, हमेशा देखो यहाँ पे नीचे लिख रखा है ऑल का प्रयोग दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है। अब यहाँ पे ऑल देखेगा, ऑल का प्रयोग ये प्रीपोजिशन है तो सब्जेक्ट तो हमारा ऑल हुआ, सब्जेक्ट हमारा ऑल है, ये प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशनल ऑब्जेक्ट हमारा ये हो गया। वर्ब किसके अनुसार आएगी, इसके अनुसार या इसके अनुसार? बोले वर्ब तो सब्जेक्ट के अनुसार आती है, तो सब्जेक्ट हमारा इस समय ऑल का मतलब सब जितने भी हैं, तो ये प्लूरल होगा। जब प्लूरल होगा तो यहाँ पे वर्ब हमारी प्लूरल आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे जो बोथ ऑफ का प्रयोग किया गया वो गलत है। बोथ का प्रयोग हमेशा दो के लिए होता है, दो से अधिक के लिए नहीं। और यहाँ पे पांच लड़कियां हैं तो दो से अधिक हो गया। हमें लग रहा है distributive pronoun आपको बेहतरीन मैं क्लियर कर चुका हूं, ठीक है। अब चाहो तो अपना रिवीजन कर लीजिएगा, एक मिनट जल्दी जल्दी से पूरा रिवीजन हम कर देते हैं आपके लिए। इंपॉर्टेंट रिवीजन है भैया। आइदर और एनी में क्या डिफरेंस बताया था हमने, आइदर और एनी में क्या डिफरेंस बताया था? तो आइदर का मतलब था दोस्तों वन आउट ऑफ टू, दो में से कोई एक, दो में से कोई एक, दो में से कोई एक। और जब एक की बात होगी तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर, ठीक है। आगे एनी का प्रयोग कब बताया था, One out of more than two, यानी कि दो से अधिक, दो से अधिक में से कोई एक, दो से अधिक में से कोई एक हो तो एक ही, जब तक एक की बात होती रहेगी तब तक वर्ब सिंगुलर आती रहेगी, ठीक है, जो भी वर्ब आएगी सिंगुलर आएगी। चलो नेक्स्ट, तेजी से रिवीजन करेंगे। नाइदर और नन के बीच में क्या बताया था? नाइदर और नन के बीच में, नाइदर का मतलब जीरो आउट ऑफ टू, दो में से कोई भी नहीं, दो में से जीरो आपको। अब जब दो में से जीरो हो जाए तो जीरो जीरो के लिए भी वर्ब कैसी आती है? सिंगुलर आती है, ठीक है, यानी कि नाइदर के बाद ऑफ दी और ये नाउन प्लूरल होगा लेकिन वर्ब सिंगुलर आएगी। फिलहाल ये मॉडल वर्ब रखी है और मॉडल वर्ब कभी भी अपने सब्जेक्ट के नंबर, पर्सन या जेंडर के अनुसार बदलती नहीं है, तो टेंशन नहीं लेना है आपको, ठीक है। ये तो मॉडल वर्ब है। अगर हमारी प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब होती तो वो बदलती है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब कभी नहीं बदलती। इसके बाद हमने क्या, नन, दो के लिए दो में से जीरो यानी कि नाइदर, दो से अधिक, दो से अधिक टू या दो या दो से अधिक के लिए किसका प्रयोग करोगे? None out of more than two, ठीक है। तो उसके लिए किसका, अब देखो यहाँ पे कितने हैं, बोले सर पांच, किसका प्रयोग होगा? नन ऑफ का, ठीक है। यहाँ पे फ्लावर्स हैं, कितने हैं मुझे नहीं पता, ठीक है, लेकिन ऐसी कंडीशन में जब यहाँ पे मेंशन ही नहीं है कि दो हैं, चार हैं, कितने हैं, तो ऐसी कंडीशन में नन ऑफ को प्रीफर करो, ठीक है। ये प्रैक्टिस के लिए है आपकी। <clears throat> आगे देखो next, each and every one के स्थान पर देखिएगा, ईच का प्रयोग सिर्फ दो और दो से अधिक के लिए भी होता है, दो से अधिक के लिए एवरी वन का प्रयोग हमेशा दो से अधिक के लिए, तो ईच ऑफ का प्रयोग two or more than two, और इसके साथ वर्ब भी कैसी आती थी? सिंगुलर आती थी, ठीक है। एवरी वन ऑफ का प्रयोग मोर देन टू, हमेशा दो से अधिक के लिए, लेकिन वर्ब यहां पर भी कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी, क्योंकि दो से अधिक में से कोई एक, यहां पर सिर्फ दो में से कोई एक। बोथ एंड ऑल का कॉन्सेप्ट देखो, बोथ एंड ऑल का कॉन्सेप्ट क्या है? बोथ आप सिर्फ टू के लिए और इसके साथ वर्ब प्लूरल, क्योंकि बोथ का मतलब दोनों, अब जब दो हैं तो वर्ब कैसी हो जाएगी? प्लूरल, ठीक है। यहां पर भी ऑल ऑफ का मतलब ऑल मतलब सब जितने भी हैं, ये हमेशा दो से अधिक के लिए होता है, लेकिन इसके साथ भी वर्ब कैसी आएगी? प्लूरल आएगी। तो देखो ऑल ऑफ और ये वर्ब कैसी आ गई इसके लिए? प्लूरल। यहाँ पे बोथ और बोथ के लिए भी वर्ब कैसी आएगी? प्लूरल। बोलो शॉर्ट रिवीजन समझ में आया? ठीक है, ये आपका छोटा सा रिवीजन था हमारा।
ठीक, तो यहां पर आप देख सकते हो each, either, neither, none, any, every one, every, ये कहीं पर भी दोस्तों अब ध्यान रखना, कहीं पर भी दिख जाएं, ठीक है, एज अ सब्जेक्ट, तो हमेशा इनके साथ वर्ब सिंगुलर आएगी। बोथ और ऑल के साथ जो वर्ब आएगी वो कैसी आएगी, प्लूरल वर्ब आएगी। ठीक, दोनों चीजें समझ लेना। और एक चीज है, TGT English Literature का बैच लॉन्च होने वाला है, मैं बहुत जल्दी लॉन्च करने वाला हूं, ठीक है, जिसमें एकदम शुरुआत से सब कुछ पढ़ाएंगे, पूरा का पूरा ये लिटरेचर का बैच होगा, सिर्फ ग्रामर का नहीं। अब देखो distributive pronoun को आप यहां पर मैंने कुछ एक्सरसाइज दी है जहां पर आप अच्छे से इसके एग्जाम्पल्स को समझ सकते हो, ठीक है। आ, सबसे पहले देखो, each of the two cows given ten litre of milk, दो गांव में से प्रत्येक दस लीटर दूध देती है। Either of these two boys may stand first, इन दोनों में से कोई भी एक लड़का पहले स्थान पर आ सकता है। Neither of the two servant told the truth, दोनों नौकरों में से किसी ने भी सच नहीं बताया। None of the three pictures of good, तीनों में से कोई भी तस्वीर अच्छी नहीं थी। तो I did not buy any one of the three pens, यानी कि मैंने तीनों में से कोई पेन नहीं खरीदा। तो इस तरीके से आप बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, इनको अच्छे से करिए, समझिए। आपके लिए मैं एक प्रैक्टिस दे रहा हूं, ठीक है, और इस प्रैक्टिस को आपको सॉल्व करना है। ये ग्यारह वाक्य हैं, ठीक है, आपको इसमें भरना है कि इसमें क्या आएगा। जो भी आज हमने पढ़ाया है, ठीक है, उनमें से कोई एक आएगा, क्या आएगा वो आपको डिसाइड करना है। Either, neither, each, every, none, ठीक है, या ऑल, बोथ, क्या आएगा, कौन सा। तो इनमें से आपको आंसर करना है सभी ग्यारह के ग्यारह कमेंट बॉक्स में सभी आंसर करके लाइन से बताना है। देखिए मेहनत तुमको ही करना होगा, हमें नहीं, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, फिर आगे हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक, और नेक्स्ट टॉपिक है हमारा डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन। कौन सा है? Demonstrative pronoun, demonstrative pronoun. ये हम लोग कल डिस्कस करेंगे, कल आपको इस पर वीडियो मिल जाएगा डेमोस्ट्रेटिव प्रोनाउन पे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।